हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है खनिज संसाधन से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी व्याख्या सहित, जो कि आने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। इसमें जो क्वेश्चन यहाँ पर बताए गए हैं यह अधिकतर प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे ही जाते हैं। इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, उच्च श्रेणी का लोह अयस्क निम्न जिले में पाया जाता है। इसका आंसर है दुर्ग और बस्तर। इसके बारे में व्याख्या जानेंगे हम इसकी। भारत में उच्च श्रेणी का लोह अयस्क अनंतपुरम अनंतपुर आंध्र प्रदेश में पाया जाता है, जबकि मध्य प्रदेश में यह दुर्ग और बस्तर में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक पेट्रोलियम यहाँ से निकाला गया था। इसका आंसर है डिगबोई। व्याख्या जानेंगे हम इसकी। भारत में सर्वप्रथम पेट्रोलियम डिगबोई से निकाला गया था। डिगबोई रिफाइनरी वर्ष 1901 में असम ऑयल कंपनी लिमिटेड द्वारा स्थापित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में स्थित मझगवां खदान उत्पन्न करती है। इसका आंसर है हीरे। व्याख्या जानेंगे इसके बारे में। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम national mineral development corporation NMDC ने मध्य प्रदेश के पन्ना के मझगवां स्थित हीरा खदान एशिया महाद्वीप की एकमात्र मैकेनाइज्ड हीरा खदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में खनिज नीति वर्ष घोषित हुई थी। इसका आंसर है उन्नीस सौ पंचानवे। व्याख्या जानेंगे इसकी। राष्ट्रीय खनिज नीति के परिपालन में राज्य शासन द्वारा मध्य प्रदेश की खनिज नीति वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में घोषित की गई। इसमें मुख्य खनिजों के अन्वेषण, दोहन के लिए आधुनिकतम तकनीकों, खनिज पर आधारित उद्योगों में स्थानीय भागीदारी, पर्यावरण संतुलन आदि को प्राथमिकता दी गई। वर्ष 2010 में मध्य प्रदेश शासन द्वारा मध्य प्रदेश की नई खनिज नीति घोषित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलायंस समूह को मध्य प्रदेश में कोलबेट मीथेन के भंडार कहाँ मिले हैं? इसका आंसर है सोहागपुर। व्याख्या जानेंगे इसकी। निजी क्षेत्र की कंपनी को मध्य प्रदेश के शहडोल जनपद के सोहागपुर में कोलबेट मीथेन के भंडार मिले हैं, जिनकी संभवतः दस सात से दस मिलियन घन मीटर प्रतिदिन की है, जो O N G C, R I L तथा बी जी के स्वामित्व वाले ताप्ती तेल क्षेत्र से भी बड़े हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला मध्य प्रदेश में चूना पत्थर का सर्वाधिक उत्पादन करता है और भारत के कुल सीमेंट उत्पादन में 10% से भी अधिक योगदान प्रदान करता है? इसका आंसर है सतना। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में विंध्य क्रम की चट्टानों में उच्च कोटि के चूना पत्थर की उपस्थिति पाई जाती है। राज्य के सतना जिले के अंतर्गत सर्वाधिक चूना पत्थर मैहर, नागौद, मदनपुर, जैतवरा, मझगवां में पाया जाता है तथा सतना जिले का मध्य प्रदेश में चूना पत्थर के उत्पादन में प्रथम स्थान है। इसके अतिरिक्त कटनी, दमोह, रीवा, जबलपुर, धार, सीधी जिले से भी चूना पत्थर की प्राप्ति होती है। राज्य के कटनी जिले को मध्य प्रदेश की चूना नगरी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ वर्ष 2017-18 के आंकड़ों के अनुसार मध्य प्रदेश चार सौ सत्ताईस दशमलव चवालीस लाख टन चूना पत्थर का उत्पादन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के एकमात्र जिले का नाम बताइए जहां से यूरेनियम खनिज की प्राप्ति होती है। इसका आंसर है शहडोल। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश राज्य के एकमात्र जिले शहडोल से रेडियोधर्मी पदार्थ यूरेनियम की प्राप्ति होती है। वर्ष 2018 में मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के घोड़ा डोंगरी क्षेत्र में भी यूरेनियम के भंडारों की खोज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में सीसे के भंडार पाए जाते हैं? इसका आंसर है दतिया। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश राज्य में सीसा, प्री कैम्ब्रियम और विंध्यान क्रम की चट्टानों में चूना पत्थर शैल समूह के साथ पाया जाता है। सीसे के भंडारण में मध्य प्रदेश एक दशमलव अंठानवे प्रतिशत का तृतीय स्थान है। राज्य के दतिया, झाबुआ, शिवपुरी एवं जबलपुर जिले के भेड़ाघाट में सीसे का उत्पादन होता है।